Hello friends, welcome back to my YouTube channel. और हम लोगों ने पिछले वीडियो में अपना प्रोजेक्ट सेटअप किया था नेटबीन्स पे। बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने प्रोजेक्ट को क्रिएट किया था। मैं आपको एक बार दिखा दूं। ये देखिए, मैंने टेक ब्लॉक नाम से एक प्रोजेक्ट को क्रिएट किया था और इसमें सारे सेटअप मैंने किए थे। मैंने कुछ पैकेजेस बनाए थे और मैंने आपको समझाया भी था कि ये पैकेजेस मैं किस लिए बना रहा हूँ। उसके बाद मैंने वेब पेजेस में कुछ फोल्डर्स बनाए थे, CSS की, इमेजेस की, JS की, और उसके अंदर कुछ फाइल्सें बनाई थी। और मैंने ये भी बताया था कि इन फाइलों का क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो आप क्या करिए, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस वीडियो को जाकर देख लीजिए, जिससे कि आप इस प्रोजेक्ट को अच्छे से स्ट्रक्चर कर पाओ। अगर आपका प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर नहीं होगा तो आप प्रोजेक्ट को अच्छे से बना नहीं पाओगे, बहुत दिक्कत हो जाएगी प्रोजेक्ट की फंक्शनैलिटी को इंक्रीज करने में, और अगर कोई एरर आती है तो उसको सॉल्व करने में बहुत सारी दिक्कत होगी। ठीक है, तो आप प्रोजेक्ट को अच्छे से सेटअप करना सीख लो। उसके बाद आज हम लोग इस वीडियो में सेटअप करने वाले हैं अपना डेटाबेस। ठीक है, database is the most important part of your project. अगर आपको डेटाबेस अच्छे से सेटअप करना है तो आप क्या करिए, इस वीडियो को एंड तक वॉच करिए। हम लोग डेटाबेस अच्छे से सेटअप करेंगे, क्योंकि होता क्या है कि डेटा जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। आपकी वेबसाइट में कोई आ रहा है, यूज़र रजिस्टर कर रहा है या फिर वो पोस्ट कर रहा है, उसके लाइक्स, उसके कमेंट आपके लिए बहुत वैल्यू रखते हैं। आपको उनको बहुत अच्छे से स्टोर करना है और अच्छे से इन the sense कि आपका डेटाबेस भी स्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए। तो हम लोग बाद में वो सारी चीज़ें करेंगे। सबसे पहले हम ओपन कर लेंगे अपना SQL योग, जहां पे हम लोग डेटाबेस बनाएंगे, सारा काम करेंगे। ठीक है, तो हम लोग SQL योग है, ये हमारा GUI client है, जो हम यहाँ पे काम करेंगे या फिर जो हम क्वेरी लगाएंगे ये सारा जाएगा सर्वर पे। ठीक है, डेटाबेस सर्वर पे। तो हम राइट क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है क्रिएट डेटाबेस। जैसे मैं क्रिएट डेटाबेस करूंगा, ये यहाँ पे क्या करेगा, डेटाबेस का नाम पूछेगा, तो मैं दे दूंगा टेक ब्लॉग। ठीक है, और सिंपल क्या करूंगा, क्रिएट कर दूंगा। जैसे आप क्रिएट करोगे तो देखिए यहाँ पे टेक ब्लॉक नाम से एक डेटाबेस आ गया, टेक ब्लॉक डेटाबेस क्रिएट हो गया। अब आप अगर इसको ओपन करते हो तो सिंपली यहाँ पे टेबल्स दिखेंगी। तो अभी मैं कोई भी टेबल नहीं बनाने वाला हूँ। और हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही हम लोग प्रोजेक्ट बनाते जाएंगे, कोई जरूरत पड़ती जाएगी तो हम टेबल को क्रिएट करते जाएंगे, क्योंकि हम ही लोग को सारा काम करना है। अगर डेटाबेस का काम कोई दूसरी टीम कर रही होती तो वो अपना काम करती, बट हम ही लोग को सारा काम करना है। हम लोग फुल स्टैक मतलब पूरा काम करना है। तो हम लोग को जैसे जैसे क्या करती होती जाएगी, जरूरत पड़ती जाएगी, हम लोग डेटाबेस में टेबल्स भी बनाते जाएंगे और सबको लिंक्ड भी करते जाएंगे फॉरेन की वगैरह से। तो अभी फिलहाल आपको यहाँ पे टेबल्स नहीं बनानी है। टेबल्स जब हमको जरूरत पड़ेगी, जैसे यूजर टेबल की जरूरत पड़ेगी हमें, और भी पोस्ट टेबल की जरूरत पड़ेगी, लाइक टेबल की जरूरत पड़ेगी, कमेंट टेबल की जरूरत पड़ेगी, रिप्लाई टेबल की जरूरत पड़ सकती है। तो जो भी टेबल की जरूरत पड़ेगी हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते जाएंगे, सिंपल, कोई भी दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट, टेबल क्रिएट करना बहुत ईजी है। यहाँ पे आप सिंपली राइट क्लिक करिए, क्रिएट टेबल पे जाइए और यहाँ पे कॉलम्स के नाम दे दीजिए, उनकी साइज दे दीजिए, उनका टाइप दे दीजिए, ओके कर दीजिए, आपकी टेबल क्रिएट हो जाएगी। कोई भी क्वेरी आपको नहीं लगानी है, इसीलिए हम लोग GUI client use कर रहे हैं। अगर आपको क्वेरी लगानी होती तो सिंपली आप कमांड लाइन पे सारा काम कर लेते हैं। ठीक है, आपका बन गया। डेटाबेस का नाम टेक ब्लॉक है। अब आप आ जाइए वापस। अगर हमें यहाँ पे कनेक्शन बनाना होगा तो सिंपली हमें क्या करना होगा, हमें कुछ चीज़ें यूज़ करनी पड़ेंगी। सबसे पहले आपको mysql connected.jar file include करनी होगी। तो जिन्होंने जावा विद आंट करके प्रोजेक्ट बनाया था उनको मैनुअली करना पड़ेगा। तो सिंपली आप लाइब्रेरीज पे आइएगा, राइट क्लिक करिएगा और ऐड जार पे क्लिक करिएगा और अपनी जार फाइल सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरे पास देखिए mysql connector.jar file है, इसको मैं ओपन कर लूँगा। जैसे ओपन करूंगा तो it will take little bit time, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये क्या करेगा, MySQL connector को इंक्लूड कर देगा आपके प्रोजेक्ट में। That means अब आप डेटाबेस के साथ कनेक्ट कर सकते हो। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है कि भाई MySQL connector है क्या या ड्राइवर क्या होता है, तो आप मेरी JDBC की सीरीज़ की वीडियोस जाके वहाँ पे देखिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि एक्चुअली ये MySQL connector हम लोग क्यों लगा रहे हैं। उसके बाद जब हमें कनेक्शन क्रिएट करना होगा तो ऐसा नहीं कि हम 10 जगह अगर डेटाबेस ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो 10 जगह कनेक्शन क्रिएट करेंगे। हम लोग आ जाएंगे अपने com.tech.block.helper में और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और एक जावा की सिंपल क्लास बना लेंगे। देखिए भाई जावा क्लास, और इस क्लास का नाम दे देंगे हम लोग कनेक्शन प्रोवाइडर। कनेक्शन प्रोवाइडर फिनिश कर देंगे। ठीक है, तो सिंपल ये क्या करेगा, एक क्लास बना देगा और मैं क्या करूंगा, इस क्लास के अंदर कुछ काम करूंगा। अभी आप सबको पता चल जाएगा क्या काम करना है, तो मैं फॉन्ट बड़ा कर लेता हूं जिससे आप सबको क्या विजिबल हो जाए। ठीक है, तो क्लास के अंदर मैं सबसे पहले मैं अपना पैकेज इंपोर्ट करता हूं, तो लिखूंगा import java.sql.asterisk simple, और अंदर आके मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा पब्लिक, और वेरिएबल होगा कनेक्शन कौन। That means ये कनेक्शन स्टोर कर रहा होगा पूरे कनेक्शन को, जिस जो हेल्प करेगा आपको क्वेरीज को फायर करने के लिए। तो इसके अंदर रखा होगा कनेक्शन, और हम क्या करेंगे, इस वेरिएबल को हम कर देंगे स्टैटिक, और आप इसको प्राइवेट कर सकते हो, नो यूज नो इश्यूज। तो हम इसको क्या कर देंगे, प्राइवेट कर देंगे, क्योंकि इस वेरिएबल को डायरेक्ट बाहर नहीं यूज कर रहा है, तो हम लोग सिंपली इसको प्राइवेट कर देंगे। उसके बाद हम लोग एक फंक्शन बनाएंगे, मेथड बनाएंगे पब्लिक स्टैटिक, जो रिटर्न कर रहा होगा कनेक्शन, और हम लोग उसका नाम दे देंगे गेट कनेक्शन। और सिंपली ये क्या करेगा फंक्शन, ये रिटर्न कर देगा आपके ऊपर वाले कॉन को। तो सिंपली देखो, जैसे ही फंक्शन कोई कॉल करेगा गेट कनेक्शन, अब होगा क्या, क्योंकि ये स्टैटिक फंक्शन है तो कॉलिंग ऐसे होगी, पहले class name connection provider dot connection get connection, जैसे कोई कनेक्शन गेट कनेक्शन कॉल करेगा, सिंपली ये क्या करेगा, कनेक्शन को रिटर्न कर देगा। अब इस कनेक्शन को रिटर्न कर देगा, इसका मतलब इस कनेक्शन में अगर आप कनेक्शन बना दो यहाँ पे तो वो बना बनाया कनेक्शन रिटर्न हो जाएगा, और अगर आप सिंपली नहीं बनाओगे तो बाय डिफॉल्ट स्टैटिक की नल वैल्यू हो जाएगी, नल रिटर्न हो जाएगी। तो हम यहाँ पे बनाने जा रहे हैं कनेक्शन। तो कनेक्शन बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करिए, ट्राई लगा दीजिए और एक्सेप्शन को हैंडल कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आने वाली है checked exception, that is SQL exception. तो हम इतना डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि हम स्पेसिफिक एक्सेप्शन नहीं हैंडल कर रहे हैं, सिंपली हम एक्सेप्शन की हेल्प से एक्सेप्शन को हैंडल कर लेंगे। तो वेट कर लीजिए भाई, नेटबीन्स थोड़ा कभी कभी झिला देता है तो आपको वेट करना पड़ेगा। तो हम सिंपली यहाँ पे एक्सेप्शन ई, और अगर कोई एक्सेप्शन आती है तो उसका ट्रेस प्रिंट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हम इसका e.print stack trace। अब हम लोग यहाँ पे कोडिंग करेंगे। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई तो आप जाके एक्सेप्शन हैंडलिंग पहले पढ़िए, ठीक है। अगर आ गई कि भाई एक्सेप्शन हैंडल हो जाएगा तो आप क्या करिए, कंटिन्यू रखिए। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, कनेक्शन को बनाने के लिए आपका ड्राइवर जो भी होगा क्लास को लोड करेंगे। कैसे लोड करना है, क्लास नाम की क्लास है, उसके पास फॉर नेम मेथड है, और यहाँ पे सिंपली हमको देना है अपने ड्राइवर क्लास का नाम। तो हम यहाँ पे लिखेंगे com.mysql.jdbc.driver। Simple, आपका ड्राइवर लोड हो जाएगा। उसके बाद हमें कनेक्शन स्टेब्लिश करना है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्रिएट अ कनेक्शन। कैसे कनेक्शन क्रिएट करेगा, तो सबसे पहले कनेक्शन क्रिएट होकर जब आएगा तो उसको मैं इस वाले कनेक्शन वाले वेरिएबल में रखूंगा, तो आप लिखेंगे कौन। और एक चीज बहुत याद रखेंगे कि अगर ये मेथड स्टैटिक है तो आपका वेरिएबल भी स्टैटिक होना चाहिए, तभी यूज कर पाओगे यहाँ पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूज कर लेंगे स्टैटिक, दोनों कर देंगे। उसके बाद हम यूज करेंगे ड्राइवर मैनेजर क्लास, और इसके पास एक फंक्शन है गेट कनेक्शन, और ये लेता है आपके डेटाबेस का URL कि डेटाबेस इंस्टॉल कहाँ पे, यूजर नेम पासवर्ड। तो हम लोग यहाँ पे दे देंगे URL, फिर यहाँ पे दे देंगे हम लोग यूजर नेम, और फिर यहाँ पे दे देंगे हम लोग पासवर्ड। ये हमें कनेक्शन बना के डाल देगा कॉन में। तो चलिए लिखते हैं हम लोग, URL होगा jdbc :mysql mysql://localhost:/port number 3306/ database का नाम। तो हम डेटाबेस का नाम उठाएंगे यहाँ से टेक ब्लॉक, ठीक है। तो हम सारा ऑपरेशन करेंगे टेक ब्लॉक में। उसके बाद यूजर नेम था वो हमारा था रूट, और पासवर्ड था वो भी हमारा था रूट। सिंपल, आपका देखिए यहाँ पे रेडी हुआ कनेक्शन। तो मैं फॉन्ट अब थोड़ा छोटा कर देता हूँ क्योंकि अब आपको कोड ज़्यादा नहीं करना। तो यहाँ पे देखिए इसको आप नीचे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है। देखिए रेडी है, लेकिन ध्यान से देखिए जब भी आप कॉल करोगे हर बार ये ड्राइवर को लोड करेगा और हर बार क्या करेगा, कनेक्शन बनाएगा। तो मैं इन दोनों लाइन को कट कर लेता हूं और यहाँ पे लगा देता हूं इफ की एक कंडीशन। हम लिख देंगे इफ अगर आप ड्राइवर को लोड करो और कनेक्शन तभी बनाओ अगर नल है उस केस में। नल में मतलब अभी कनेक्शन नहीं बना है, उस केस में आपको क्या करना है, दोनों काम करना है। तो मैं इफ वाला ब्लॉक लगाऊंगा और वो वाला काम पेश करूंगा। तो अगर आप आपके पूरे प्रोजेक्ट में आप 10 बार कॉल कर रहे हो तो पहली बार जैसे कॉल होगा कॉन में वैल्यू आ जाएगी, और कॉन में वैल्यू आ जाएगी तो if condition true नहीं होगी, बार बार ये चीज़ नहीं कॉल होगा और कनेक्शन में वैल्यू रहेगी वही रिटर्न हो जाएगी। तो सिंपल मतलब ये है कि जब भी कोई गेट कनेक्शन फंक्शन कॉल करेगा, गेट कनेक्शन फंक्शन कॉल करेगा, इसका मतलब अगर कॉन में कोई वैल्यू नहीं होगी तभी वो कनेक्शन क्रिएट करेगा, अगर कॉन में वैल्यू होगी तो वो सिंपली यहाँ से रिटर्न कर देगा और आपको कनेक्शन मिल जाएगा। चलिए इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सिंपली हमारे पास एक इंडेक्स पेज था, इंडेक्स पेज पे हल्की सी कोडिंग करते हैं जहाँ हेलो वर्ल्ड लिखा है। यहाँ पे हम लोग लगाएंगे स्क्रिप्टलेट टैग और हम लोग कॉल करने जा रहे हैं अपना वही गेट कनेक्शन फंक्शन। तो आप सिंपली एक वेरिएबल ले लीजिए कनेक्शन, कंट्रोल स्पेस दबा दीजिए और पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा भाई, तो आप आके यहाँ ऊपर सबसे ऊपर इंपोर्ट कर लीजिए। तो आप लगाएंगे पेज डायरेक्टिव, ठीक है। तो आप लिखेंगे page directive percentage @ page directive, यहाँ लिखेंगे इंपोर्ट, इंपोर्ट में java.sql.asterisk, simple import हो गया। अब आप लिख सकते हो con is equal to connection provider, तो आप लिखो कनेक्शन प्रोवाइडर। सबसे पहले आपको लिखना है क्लास का नाम, तो हम लिखेंगे connection provider dot get connection, simply बस कनेक्शन मिल गया। और कनेक्शन मिल गया तो आप कनेक्शन को एक बार प्रिंट कर दीजिए। तो सिंपली कनेक्शन को मैं थोड़ा सा बड़ा प्रिंट करूंगा, तो h1 लिखूंगा और h1 के अंदर सिंपली मैं लगाऊंगा एक्सप्रेशन टैग और यहाँ लिख दूंगा कॉन, और प्रोजेक्ट को रन करूंगा तो आप सिंपली आपको पता चल जाएगा कि भाई कनेक्शन क्रिएट हो गया कि कनेक्शन नहीं क्रिएट हुआ, सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। कुछ वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, इसका मतलब कनेक्शन क्रिएट हो चुका है। एरर वेरर आ गई, इसका मतलब कनेक्शन क्रिएट नहीं हुआ, तो गलत मैंने प्रोजेक्ट चला दिया, वेट, ठीक है, इसको बंद कर देते हैं और अपना टेक ब्लॉक वाला प्रोजेक्ट चलाते हैं, रन कर देते हैं टेक ब्लॉक। सिंपली जैसे ही आप प्रोजेक्ट चलाओगे तो आपको सिंपली देखो मिलेगा हेलो वर्ल्ड, और ये आपको ऑब्जेक्ट का रेफरेंस मिल रहा है। That means ये जो हमने प्रिंट किया है वो मिल रहा है। इसका मतलब है कि हमारा कनेक्शन क्रिएट हो चुका है और इस कॉन को हम लोग यूज कर सकते हैं। तो जब भी पूरे वेबसाइट में, इस प्रोजेक्ट में जब भी आपको कनेक्शन क्रिएट करना होगा तो आपको यही लाइन लिखनी होगी, बार बार ये लाइन रिपीट हो जाएगी जो आपने यहाँ लिखा, ये फंक्शन कॉल हो जाएगा, ये फंक्शन कॉल हो जाएगा, कनेक्शन देता रहेगा। तो मैंने इन डिटेल बता दिया कि अब आपको कनेक्शन कैसे क्रिएट करना है। कनेक्शन क्रिएट करने के लिए सिंपली आप कॉल करोगे connection provider dot get connection, ये कनेक्शन ऑटोमेटिक क्रिएट कर देगा आपके लिए और कॉन में रख देगा। और इस कॉन को अब यूज करना है प्रिपेयर स्टेटमेंट निकालने के लिए, क्वेरी फायर करने के लिए। तो कभी भी आपको कनेक्शन क्रिएट करना होगा आपके JSP page में या सर्वलेट पेज में, तो सिंपली आप इसी गेट कनेक्शन को कॉल कर लेंगे, आपका काम हो जाएगा, फिर उस कनेक्शन को यूज़ कर लेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, यूजफुल लगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you for watching this video, bye bye.